आ, <clears throat> आ, एक जो हमने ये पढ़ा था फाइब्रोमाइल्जिया में उसका पंचकर्म विवेचन करना था। हम मैं ना इसको गुलियन बारे सिंड्रोम के बाद करने तो चलेगा?
जी सर।
जी सर। जी सर।
रुग्ण नाम ABC sex male age thirteen year profession student. वर्तमान व्याधिवृत्त अधरंग घात घात अधोभाग शैथिल्य कर्म हानि उभय पाद वेदना। ये लड़का जब आया तो इसको पैरालिसिस हो चुका था, जो नीचे का दोनों पाँव थे वो पूरी तरह से शिथिल हो चुके थे। उसके द्वारा कोई भी कार्य जो था वो नहीं किया जा पा रहा था और दोनों पाँव में सीवियर पेन था। <clears throat> ठीक है?
जी सर।
हम्म। अब <clears throat> क्या हुआ जब हम ने हिस्ट्री ली तो जब वह स्कूल से, उसका कहना था कि भाई ये एक बार स्कूल से लौटा तो उसको सीवियर फीवर था, हाई ग्रेड फीवर था और वो 103 104 तक चला गया। फिर ज्वर के लिए उसने चिकित्सा ली फीवर के लिए और फीवर उतर गया, लेकिन बाद में उसको ये पता चला या <clears throat> उसने ये शरीर में पाया कि उसका जो नीचे का भाग है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। He is not able to walk eventually, और फिर उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया। ठीक है?
जी सर।
मॉडर्न इन्वेस्टिगेशन कराया गया तो उसको लुम्बर स्पाइन पर स्पाइन बाइफिडा मिला। एक्सरे स्पाइन कराने पर ये चीज उसमें पाई गई। हमारे द्वारा जब <clears throat> investigation किया गया तो जो नाड़ी थी वह अनियमित चल रही थी, 50 पर मिनट, पित्तवात प्रधान प्रकृति पाई गई। तापमान 98.3 फ़ारेनहाइट था, भार मात्र 20 किलोग्राम था, त्वचा रूक्ष थी, नेत्र में जो था वो हल्का पीलापन था, जिह्वा निराम थी, नख में जो थे वो भी थोड़े से उभरे हुए और पीले से थे, मुख जो था वह मलिन था और होठ जो थे वो फटे हुए थे, स्वर गंभीर था, दांत जो थे वो साफ थे, निद्रा जो थी उसमें उसको निद्रा नहीं आती थी और हमेशा बेचैनी रहती थी। अग्नि की स्थिति ये थी कि आ, उसने ये कहा कि भाई भूख जो है वो कम लगती है। कोष्ठ उसका मध्यम था, पुरीष जो था वह निराम आ रहा था, मूत्र सामान्य स्थिति में था, परंतु जो स्वेद था उसमें दुर्गंधता थी। स्त्रोतस का परीक्षण किया गया तो हृदय जो था वो प्राकृत आकार में था, संकोच जो था, जो सिस्टोल था वो तीव्र आ रहा था, डायसिस्टोल जो था वो प्राकृत था, और जो थोड़ा सा ही चलने पर उसको थकावट हो जा रही थी, श्रम श्वास का उसको अनुभव हो रहा था। मांसवा स्रोतस की परीक्षा की तो ये पाया गया, एज I told you, कि जो भार था उसका वो मात्र 20 केजी था और उपक्षय जो सर्वाधिक क्षय मैंने ये पाया कि वो मांस धातु पर प्रभाव उसका सबसे ज्यादा पड़ा हुआ है। और जो पीड़िका प्रदेश है, उभय पाद पीड़िका प्रदेश है, उसमें पीड़न असहत्व है। अगर हम वातज नानात्मज विकार देखें तो 80 नानात्मज विकारों में पिंड का उद्वेष्टन कहा गया है, ट्विचिंग जो है वो पेन रहते हैं।
उभय हस्त प्रगंड और प्रकोष्ठ में पीड़न असहत्व था। उसको मैंने हाथ उठाने को कहा तो उसने बहुत ही कठिनाई से ऊपर उठाया, लेकिन वो पूरा नहीं उठा पाया। वाम पाद यानी कि लेफ़्ट और राइट दोनों पांवों को जब ऊपर उठाने को कहा तो मात्र वो दस डिग्री तक ऊपर उठे और पूर्ण रूप से उसको उठाने में दस डिग्री भी जो थी वो सकष्ट अपूर्ण मतलब दस डिग्री बहुत ही पेन होने लगा और वो नीचे गिर गया। ठीक है ना? और दोनों पांव में चलने की क्षमता नहीं थी। ठीक है जी? अस्थि व स्रोतस <clears throat> जो अंश था <clears throat> उसमें उत्क्षेप और अवक्षेप, ये दोनों ही क्रियाएँ जो थी वो नहीं हो पा रही थी। कटी जो थी उसमें सीवियर पेन था, गुल्फ में भी पेन था, एंकल रीजन में भी पेन था, और जो नी था उनमें भी फ्लेक्सेशन और एक्सटेंशन करने पर सीवियर पेन होता था। मज्जावाह स्रोतस पादतल, पांव का जो नीचे का भाग है, गुल्फ, जानू, मणिबंध और कपूर जो लेफ़्ट पार्ट था उसमें क्रिया हानि हो चुकी थी। ठीक है? और जो दक्षिण भाग था, जो राइट पार्ट था उसका, वह प्राकृत था। ठीक है?
हाँ जी सर।
जी सर।
अब क्योंकि हिस्ट्री ली और हिस्ट्री लेने पर यह पाया गया कि भाई ये जो है फीवर के बाद ऐसा हुआ था, तो जो हेतु के अंतर्गत था वो हमने तीव्र वेग, ज्वर का वेग जो था उसने जो उपद्रव हुआ, उसके द्वारा जो उपद्रव हुआ। दूसरा, वो उस समय वर्षा ऋतु थी, वात प्रकोपक काल था, बच्चा पहले से ही कमज़ोर था, शारीर बल और अग्निबल हीन था, जिसकी वजह से प्राण, व्यान और अपान दोष प्रकोपित होकर रस, रक्त, मांस और अस्थि माज्जा में स्थान संस्कृत कर गए। इतनी बात समझ में आ रही है आपको?
जी सर।
सर एक बार दोबारा एक्सप्लेन करिए प्लीज।
हाँ जी हाँ जी। क्या हो रहा है? अब मान लीजिए कि भाई हम अब फीवर को तो नहीं कर रहे ना, लेकिन जब हमने शुरू में हमने क्या कहा कि भाई वो एक दिन स्कूल गया, लौटा तो उसको 104 105 फीवर था, ठीक है जी।
हाँ।
और फिर उसने वो फीवर का ट्रीटमेंट जैसे ही लिया तो वो फीवर तो उतर गया। सडनली ही फाउंड कि भाई मेरे से तो नीचे वाला पार्ट जो है वो बिल्कुल गया काम से। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि यह एक ज्वर का उपद्रव है। क्या बात समझ में आती है आपको?
ज्वर का उपद्रव।
हाँ जी सर। ज्वर ज्वर का उपद्रव है।
ठीक है ना, ये ज्वर का उपद्रव हो गया, कॉम्प्लिकेशन ऑफ फीवर। <clears throat> यानी कि अब जिस व्याधि के बारे में या gullian barre syndrome या अधरंगात के बारे में बात कर रहा हूं, वह एक परतंत्र व्याधि है, ठीक है ना, स्वतंत्र नहीं है। इतना समझ में आता है?
जी।
हाँ जी सर।
ज्वर का उपद्रव हुआ और उसके फलस्वरूप यह हो गया। तो हेतु के अंदर हमने तीव्र वेग ज्वर को ले लिया, ठीक है। वर्षा ऋतु में वात का प्रकोप होता है, उस समय वर्षा ऋतु थी, उसका हीन शरीर बल था और उसका हीन अग्नि बल था, जिसके कारण क्या हुआ, प्राण, व्यान और अपान। हमने जो शक्ति के नीचे का पार्ट है वो देखा, तो वहां पर हमने देखा कि भाई क्योंकि अ-, अधरंग भा-, जो था ना, जो, जो नाभि से नीचे के दोनों शक्तियां थी, तो जो एसएलआर टेस्ट था वो भी पॉजिटिव हो गया। इवन दो पॉजिटिव क्या, वो तो क्रिया हानि के अंतर्गत आ गया कि दोनों पांव जो थे वो उठा ही नहीं पा रहा था, ठीक है ना। तो अपान दृष्टि नाभि से नीचे के भाग को दिखा रही थी, व्यान दृष्टि दिखाई दे रही थी, और, अ, कि भाई, अ, किसी भी प्रकार की जो, अ, उम, उत्क्षेप, अवक्षेप, आकुंचन, प्रसारण, जो पांचों प्रकार की क्रिया व्यान वायु के द्वारा होती हैं वो नहीं हो सकती थी, और जरा सा ही चलते ही क्षम श्वास आ रहा था, तो प्राण, व्यान और अपान दोष प्रकोपित होकर अंततः रस, रक्त, मांस, अस्थि और मज्जा को दूषित कर गए, हम ये मान के चल रहे हैं। आप समझ में आ गया?
हाँ जी सर।
हम्म।
जी सर।
अब जब संप्राप्ति हम देखेंगे तो मिथ्या आहार विहाराभ्याम दोष है अमाशय आश्रया बहिर्निरस्य कोष्ठाग्निम ज्वरदास्युरसानुगा।
ऐसा हम ज्वर की संप्राप्ति में देखते हैं। तो मिथ्या आहार विहार के द्वारा प्राण व्यान और अपान की दुष्टि, वात दोष प्रकोपक काल, हीन शरीर बल, हीन अग्निबल के फलस्वरूप अधोभाग शैथिल्य हुआ। विसर्ग काल में तीव्र वेग ज्वर उत्पन्न हुआ, अधरंग प्रदेश स्थान संशय करके अधरंग घात को उत्पन्न किया। इतनी बात समझ में आई आपको?
हम्म हाँ जी सर।
समझ में आ रही है बात?
जी सर।
संप्राप्ति घटक क्या हुए कि स्त्रोतस जो थे वो प्राणवह, मांसवह और मज्जावह स्त्रोतस, स्त्रोतो दुष्टि लक्ष्य विमार्ग गमन वात का दोष वात, दूष्य अस्थि और मज्जा, अवस्था गंभीर चिरकारी, रोगमारक शाखा और प्रकार अपतर्पणोत्थ। ठीक है जी।
हाँ जी सर।
अब जब इस पेशेंट को देख लिया गया तो जब फाइब्रोमाइल्जिया का केस मैंने आपको पढ़ाया था, वहां पर पुनरावर्तक ज्वर में किरात तिक्तादि क्वाथ के बारे में चर्चा करी, पुनरावर्तक ज्वर के बारे में के बारे में चर्चा करी कि नहीं?
हाँ जी सर।
हम्म।
जी सर।
अब जब इस केस को देखा गया, हिस्ट्री ले ली गई, हेतु विचार कर दिया गया, तो चिकित्सा में यह तय किया गया कि भाई एक तो ज्वर अपन अपुनर्भव चिकित्सा और दूसरी निराम वात दोष चिकित्सा जिसमें ब्रूहण करना है हमको, बल्य पेशेंट में लाना है, इस प्रकार की चिकित्सा होनी चाहिए। ठीक है।
जी सर।
हाँ जी।
अब जो चिकित्सा सूत्र आया है, अगर आपके पास कॉपी पेन हो तो लिख लें, क्योंकि वो एक्चुअली में क्या हुआ, मैं और आज और कल टाइम नहीं मिल पाया तो वो मैं लिख नहीं पाया, टाइप नहीं कर पाया। लिखेंगे?
जी सर।
केवलम निरुपस्तंभ, केवलम निरुपस्तंभम आदौ, केवलम निरुपस्तंभम आदौ स्नेह उपचारेत।
केवलम निरुपस्तंभम आदौ स्नेह उपचारेत वायुम वायुम सर्पी वसा मज्जा तैल वायु सर्पी वायुम सर्पी वसा मज्जा तैल पानै नरम ततः। केवलम निरुपस्तंभादौ स्नेह उपचारेत वायु सर्पी वसा मज्जा तैल पानेर ततः। स्नेह क्लांतम समाश्व समाश्व आस्य पयोभिः। स्नेह क्लांतम <coughs> समाश्व आस्य पयोभिः स्नेहेत पुनः।
सर आज से के बाद क्या बोला है?
पयोभिः स्नेहे स्नेहयेत पुनः। यूषे ग्राम्य औदकान औदकानु यूषे ग्राम्य औदक आनूप यूषे ग्राम्य औदक आनूप रसै सर्वा स्नेह संयुते। यूषे ग्राम्य औदक औदक आनूप रसै सर्वः स्नेह संयुते। पायसै कृश्रै पायसै कृश्रै स अम्ल लवणे पायसै कृश्रे स अम्ल लवणे स अनुवासने। नावनै तर्पणै च अन्ने। नावनै तर्पणै च अन्ने। सुस्निग्धे सुस्निग्धे स्वेद स्वेदयेत ततः। स्व अभ्यक्त
सर सुस्निग्ध के बाद क्या बोला?
सुस्निग्धे ही स्वेदयेत ततः। स्वभ्यक्तम स्वभ्यक्तम मतलब स्वयं से अभ्यंग करना। स्व स्वभ्यक्तम स्नेह संयुक्ते संकर आद्य पुनः पुनः।
ठीक है?
जी सर।
अब देखिए, हमने क्या कहा था, अब हमारा जो पूरा ज़ोर था उसको दो तरीके से समझ लेना है। देखिए कोई भी कोई भी सिद्धांत अगर तंत्र देता है, जैसे कि वो ये कह रहा है कि जीर्ण ज्वरानाम सर्वेषाम पयः प्रशमनम मतम, इसका क्या मतलब है?
क्षीर जीर्ण ज्वर में बेस्ट है।
क्या?
पय मतलब क्षीर मतलब दूध।
हम्म दूध।
वो जीर्ण ज्वर में हाँ मतलब श्रेष्ठ मतलब यूज कर सकते हैं मैक्सिमम या सर्पी भी सर्पी का भी उपदेश किया है।
हम्म, हाँ, दूध और घी। जीर्ण ज्वरानाम सर्वेषाम पयः प्रशमनम मतम। अब दूध और घी, अब इसका कारण क्या है? क्योंकि क्योंकि जीर्ण ज्वर, ज्वर में संताप, और जब वो जीर्ण हो जाता है तो वह संताप क्या करता है? वह शरीर में रूक्षता उत्पन्न कर देता है। यानी कि स्थिति कैसी उत्पन्न हो गई? रूक्ष तेज की। ये बात समझ में आ रही है आपको?
हाँ जी सर।
सबको समझ में आ रही है ना बात ये?
जी सर।
हाँ जी सर।
तो रूक्ष तेज, रूक्ष का उल्टा क्या होगा
स्निग्ध।
स्निग्ध।
और तेज का उल्टा क्या होगा?
शीत।
यानी कि हमें स्निग्ध क्षीत यानी कि बल्य उपचार करना है। ये बात समझ में आती है?
हाँ जी सर।
ठीक है। अब जो मैंने पहली लाइन लिखवाई उसमें क्या लिखा हुआ है? केवलम निरुपस्तंभ आदौ स्नेह उपचारेत, यानी कि जब वात दोष निराम हो गई हो तो उसका उपचार स्नेह से करना चाहिए। अब देखिए कि जब जीर्ण हो जाएगा ज्वर तो आम की स्थिति तो कदापि रही नहीं। ये बात समझ में आती है?
हाँ जी सर।
है ना? अब तो आम की संभावना है ही नहीं, इसलिए उन्होंने सीधा क्या कह दिया कि दूध पिलाओ घी पिलाओ, कहा उन्होंने।
हाँ जी सर।
ये दोनों ही स्नेह के अंतर्गत आते हैं।
हाँ जी।
केवलम निरुपस्तंभ आदौ स्नेह उपचारेत, स्नेह से। वायुम सर्पी वसा वसा मज्जा तैल पानेर नरः तथा। अब स्नेह कैसे भी दे सकते हो आप आप घी दो, आप वसा दो, आप मज्जा दो, आप तेल दो, ठीक है ना? वायु को जीतने के लिए स्नेह में। स्नेह क्लांतम समाश्व आस्य पयो भी स्नेह ये तो पुनः। स्नेह क्लांतम, यानी कि आपने स्नेह जो था वो ज़्यादा दे दिया तो आप कैसे हुए? क्लांत, थक गए स्नेह लेते लेते। तो उसको ऐसा होगा कि उसमें दो तरीके से सोचना है, भाई आप किसी को कहो तू घी पी ले तो वो कहेगा नहीं जी मैं भले ही वो हूँ, मैं नहीं पी पाऊँगा घी, मैं मज्जा भी नहीं ले पाऊँगा, मैं वसा भी नहीं ले पाऊँगा। तो उन्होंने कहा भाई पयो भी स्नेह तो पुनः दूध के साथ घी आदि देकर या ऐसा खाना जिसमें कि घी आदि का समावेश हो दे देना। समझ गए इस बात को आप?
हाँ जी सर।
जी।
ठीक है। फिर वो क्या कहते हैं? यूषई ग्राम्य औदक आनूप रसई सर्वा स्नेह संयुते। अब वो क्या कह रहे हैं कि आप उसको सूप और किनका कि जो विभिन्न प्रकार के औदक और आनूप जो रस हैं उनके द्वारा, खिचड़ी, दूध से बनाए हुए विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट, साथ में अम्ल लवण और फिर अनुवासन की बस्ती, नावन और तर्पण और सुस्निग्ध अन्न का सेवन। साथ में खुद जो है जब वो नहाए तो अच्छी तरह से अपने शरीर पर अभ्यंग कर ले और गरम गरम पानी से नहा ले। इतनी बात समझ गए आप?
हम्म, हाँ जी सर।
अब उसको जो ड्रग चलाई गई स्वर्ण बसंत मालती, स्वर्ण मालिनी बसंत, एक गोली दिन में तीन बार, वृहतवात चिंतामणि एक गोली दिन में तीन बार, अश्वगंधारिष्ट तीन चम्मच दिन में दो बार, बृहण औषधि सिद्ध युक्त दुग्ध यानी कि बला अश्वगंधा ऐसी औषधियों से मिलाकर उसको कहा कि भाई दूध आप लीजिए। और अन्न में जो है वो बला शाक उड़द आदि खाने को थोड़ा थोड़ा खाने को कहा गया और विहार में चिन्ह मुद्रा प्राणायाम करने को कहा गया। इतनी बात समझ गए आप?
अ, काल क्या है सर ड्रग्स का?
अभी अभी बताता हूँ, रुको ठीक है? इतना समझ
सर ये हाँ जी ये डायरेक्ट ही शुरू कर दी मेडिसिन जैसे आप अच्छा अच्छा ठीक है आपने बोला।
अभी बता रहा हूँ, बता इसमें क्या लिखा हुआ है? औषधि योजना।
हाँ।
अभी तो योजना बनाई ना कि ये ये हमारी ड्रग ऑफ़ चॉइस रहेगी। कैसे देनी है, क्या देनी है, अभी आपको इंतज़ार करना है है ना?
ठीक। ठीक ठीक।
सर चिन्ह मुद्रा प्राणायाम ये कौन सा?
अभी अभी फिर वही बात।
ठीक है सर ठीक है ठीक
हम आपकी शीघ्रता का आदर करते हैं, परंतु शीघ्रता को भी समय की आवश्यकता होती है। है ना? कि नहीं?
है प्रभु जी ओके जी।
हाँ।
Okay sir.
अब क्या हुआ कि अभ्यंग क्षीर वाला तेल, ठीक है ना? सब सातों दिन। पिंड स्वेद दशमूल प्लस बला का, बस्ती निरूह दशमूल क्वाथ से अनुवासन नारायण तेल का और राजयापन बस्ती। ठीक है जी?
हाँ जी सर।
ठीक है। अब जो लक्षण हमारे सामने थे, अगर आप इस केस को देखेंगे तो जब हमने जनरल एग्जामिनेशन किया तो नाड़ी अनियमित थी, है ना? पचास फिफ्टी पर मिनट। कर्महानि हुई पड़ी थी और वाम और दक्षिण दोनों पाद जो थे, वो सकष्ट अपूर्ण जो थे उत्थान नहीं हो पा रहा था, वेदना थी और उभय पाद शैथिल्य था। ऐसा था?
जी सर।
हाँ जी सर।
तो पहले सात दिन हमने क्या किया कि बला, अर्जुन, शुंठी, सारिवा, मंजिष्ठा सिद्ध दूध दो बार। बल्य औषध कहा था ना मैंने आपको, बल्य औषध सिद्ध दुग्ध।
हाँ जी शुंठी डाल दी बीच में ना।
बला, अर्जुन, शुंठी, अनंतमूल, मंजिष्ठा सिद्ध दुग्ध दो बार।
अच्छा शुंठी।
ठीक है?
हाँ जी सर।
हम्म। जो बला है वह जीवनीय गण की औषध है। जो अर्जुन है वह रसवह स्रोतस की औषध है। शुंठी अन्नवह स्रोतस की औषध है। अनंत मूल और मंजिष्ठा रक्तवह स्रोतस की औषध है, जिसको दुग्ध में जो कि पुनः जीवनीय गण का है, में सिद्ध कर कर दिया गया। इतनी बात समझ में आती है आपको?
जी sir.
It means we start from the जठराग्नि प्लस रसाग्नि, रस, रसाग्नि, रक्ताग्नि। ठीक है जी?
हाँ जी, आपने डायरेक्ट कर दिया तो चले गए होंगे।
जी।
हाँ जी।
मैं क्या, अगर ऐसे सोच के आपने दिया होगा तो सौ परसेंट वैसे ही काम किया उन्होंने, हम लोग ऐसे दे देते हैं।
अश्वगंधारिष्ट एक एक चम्मच दिन में तीन बार व्यान काल में, ठीक है ना। मांस धातु पर जो चेष्टाओं को बढ़ाने के लिए व्यान काल पर कार्य करने वाली ड्रग अश्वगंधा, ठीक है।
हम्म, हाँ जी सर।
पिंड स्वेद, निरूबस्ती, अनुवासन बस्ती, राजयापन बस्ती, बला शाक और स्वर्ण वसंत बालती एक एक गोली दिन में तीन बार दूध के साथ, ऐसा सात दिन किया, ठीक है,
जी।
ठीक है। सात दिन करने के बाद जो नाड़ी थी वो सत्तर पर मिनट, ठीक है,
जी।
हाँ जी सर।
सात सात दिन में।
सात दिन में। परंतु ना तो पाद उत्थान में कोई चेंजेस आए और जो ऊपर वाला हाथ जो ऊपर नहीं उठ रहा था उसमें भी कोई चेंजेस नहीं था, ठीक है। और वेदना भी जो थी वो अभी पूर्ववत बनी हुई थी, ठीक है।
जी।
फिर एक बार को स्वर्ण बसंत मालती रोक दिया गया और उसके स्थान पर वृहदवात चिंतामणि स्टार्ट किया गया, ठीक है।
पहले नहीं था और ये तो बात चिंतामणि,
पहले कहाँ था? पहले
पहले अश्वगंधा और यही थे ना स्वर्ण वसंत। ठीक है।
अब निर्गुंडी पत्र का लेप किया गया और वृहदवात चिंतामणि स्टार्ट कर दी गई स्वर्ण वसंत मालती के। शेष चिकित्सा वैसी ही थी, ठीक है जी।
हाँ जी।
<clears throat> ये चिकित्सा दी गई उसको दस दिन, ठीक है।
हाँ जी सर।
पाद उत्थान अभी भी नहीं हो रहा था और जो ऊपर वाली बाहां थी वो बिना किसी कष्ट के ऊपर उठने लग गई, ठीक है। और वेदना का शमन हो गया काफी हद तक और रोगी जो था वो थोड़ा सा सहारा लेकर चलने लग गया,
जी।
अब पादोत्थान नहीं हो रहा है, दस डिग्री तक ही है, परंतु जब वो दस डिग्री तक उठा रहा है तो उसका कहना ये है कि भाई मुझे दर्द नहीं होता अब, ठीक है।
जी सर।
हाँ जी।
तो अब हमने पुनः वृद्धवात चिंतामणि को बंद कर दिया, स्वर्णमालिनी बसंत पुनः स्टार्ट कर दी, शतावरी चूर्ण दुग्ध के साथ दो दो चम्मच, पिंडस्वेद, निरूबस्ती और अनुवासन बस्ती, ठीक है।
जी सर।
ये चिकित्सा हमने चलाई उसको लगभग 25 दिन। अब जो पांव था वह 40 डिग्री तक ऊपर उठने लगा बिना किसी दर्द के, और ऊपर का जो ऊर्ध्व शाखा का जो आकुंचन और प्रसारण था वो सहज रूप से होने लगा। लेकिन अभी भी जो पिंड का उद्वेष्टन था या जो पिंड का प्रदेश में असहत्व था, पीड़न असहत्व था, वो बना हुआ था। आधार लेकर यानी कि कोई सहारा लेकर वह चलने चल रहा था, ठीक है जी।
हाँ जी सर।
जी।
फिर सुवर्ण बसंत मालती एक गोली दिन में दो बार कर दी गई। शतावरी चूर्ण जो दुग्ध के साथ दे रहे थे, यानी कि जो शतावरी कल्प दे रहे थे क्षीर पाक का, उसकी जगह शतावरी घृत कर दिया गया। और अर्कशाला का बसंत मिश्रण आता है, ठीक है। ये जो बसंत मिश्रण था that is used by Mama Gokhale, ठीक है। अर्कशाला का बसंत मिश्रण। अगर आप अगर आप चिकित्सा तत्व प्रदीप पढ़ेंगे मामा गोखले की, तो बसंत मिश्रण दिया हुआ है उसमें, मैंने भी आपको लिखवाया हुआ है, अगर आप अपने पुराने उसमें देखेंगे तो।
हाँ
पर भूल जाते हैं, उनको यूज में नहीं आता ना, लोग ज्यादा यूज नहीं करते। अभ्यंग और पिंडस्वेद मांस और रसोन से, ठीक है।
जी सर।
फिर उसके पश्चात रोगी जब आया एक महीने के बाद, तो पादोत्थान सत्तर डिग्री।
ठीक है?
हाँ जी सर।
पीड़न असहत्व चला गया और बिना किसी आधार के, यानी बिना किसी सहारे के वो चलने लग गया।
जी।
ठीक है जी?
हाँ जी।
और हमने उसको अब कहा कि आपने शतावरी घृत दो दो चम्मच सिद्ध दुग्ध लेना है और शीर शीरबला का अभ्यंग करते रहना है। ठीक है?
हाँ जी सर।
अब रोगी अब ठीक है ठीक है ना? सवाल ये है कि कुछ सवाल हैं जो मैं आपको अपने आप से बता रहा हूँ, हाँ, कि भाई सुवर्ण बसंत मालती जो ड्रग ऑफ़ चॉइस थी वो पहले क्यों दी गई, एक तो ये, ठीक है, और उसके बाद वृहदवात चिंतामणि को कुछ समय के लिए स्टार्ट करके पुनः स्वर्ण बसंत मालती क्यों स्टार्ट कर दी गई, ठीक है, ये बात समझ गए आप?
जी।
तो देखिए, स्वर्ण बसंत मालती किसका पाठ है आपको पता है? भारत भैषज्य रत्नाकर के ज्वर चिकित्सा में दिया गया है। अब हमने क्या कहा था कि हम जो हम हमारे पास टास्क था चिकित्सा सूत्र में, जो हमने प्रोटोकॉल बनाया कि भाई हमको बल भी देना है और वातनाशक होना चाहिए और ज्वर अप, अपुनर्भव होना चाहिए, ठीक है, यही था टास्क हमारे पास।
हाँ सर।
परंतु वृहद वात चिंतामणि जो थी वो वात पर तो काम कर रही है, निराम वात पर भी काम कर रही है और बल्य भी है, ठीक है, परंतु जो ज्वर का उपद्रव को नाश करने की क्षमता है वो वृहद वात चिंतामणि में नहीं है। क्या ये बात समझ में आ रही है आपको?
हाँ जी सर।
तो विषम ज्वर में जो धातु क्षय की स्थिति थी, जो कि त्रिविध रोग मार्ग पर कार्य करे, रुग्ण को बल प्रदान करे, उसके लिए स्वर्ण बसंत मालती जो था वो ड्रग ऑफ चॉइस बनती है, ना कि वृहदवात चिंतामणि, ठीक है।
ठीक है सर।
लेकिन अगर आप देखोगे कि जो स्वर्ण वसंत मालती है, इस कल्प की जो फलश्रुति है, उसमें जो वैद्य गुणेकर शास्त्री थे, वो ये कहते थे कि अगर पित्त प्रधान धा हो, पित्त प्रधान दाह हो तो आपने स्वर्ण बसंत मालती का प्रयोग नहीं करना। उन्होंने कहा कि ज्वर उतर कर जब धातु क्षय की स्थिति हो तो स्वर्ण वसंत मालती का प्रयोग करना। ये गुणे शास्त्री की, की किताब अगर आप पढ़ोगे तो उसमें लिखा हुआ है। ठीक है जी?
सर वो एक्सप्लेन करके बताओ ना सेंटेंस तो।
क्या?
वो जो बताया आपने कि पित्त प्रधान हो तो नहीं देना है पर अगर वो धातु क्षय में हो तो फिर स्वर्ण मालती वो देना है।
हाँ।
मतलब
भाई वो तो मैं गुण शास्त्री ने जो उसके यूज़ का जो मर्यादा बताई है वो बता रहा हूँ ना,
हाँ।
कि नहीं?
हम्म। जी सर।
बात समझ में आ गई कि नहीं? क्या सवाल क्या पूछा मुझे समझ में नहीं आया आपके।
नहीं वो ऐसे मतलब उन्होंने ऐसा डिफरेंस क्यों किया ऐसा समझ नहीं आया एग्जैक्टली।
नहीं अभी समझ में आया है कि नहीं आया है?
नहीं आया।
नहीं क्या समझ में नहीं आया, यही पूछ रहा हूँ ना मैं आपसे।
वही कि आपने जो बताया ना कि स्वर्ण वसंत जो मालती है वो अ, ज्वर के कंडीशन में पित्त ज्वर होगा तो नहीं यूज करेंगे।
हम्म।
और जब वो ही ज्वर धा- अ, धातुगत अवस्था हो जाएगी या अ, शांत हो जाएगा उसके बाद में यूज करेंगे ऐसा उन्होंने।
हाँ। हाँ, स्वर्ण ऐसा उन्होंने उन्होंने भाई कंडीशन बताई कि अगर दाह हो रहा हो पेशेंट को तो इस अवस्था में जो पित्त की अवस्था हो उसमें स्वर्ण बसंत मालती नहीं देना, ठीक है। लेकिन ज्वर से उत्पन्न धातु क्षय की अवस्था में स्वर्ण बसंत मालती जो है वह अमृत की तरह कार्य करता है, ऐसा गुणेश शास्त्री ने कहा। तो उसी कोट को मैंने आपके सामने रख दिया कि भाई इस कल्प का चयन जो था, क्योंकि ज्वर परतंत्र व्याधि के रूप में इसका उत्पन्न हुआ था, इसलिए हमने स्वर्ण बसंत मालती का प्रयोग किया। दहा उनका उन्होंने एक स्पेशल कंडीशन लगा रखी थी, वो इसलिए बता दिया क्योंकि बसंत जो है वो कफ के प्रकोप को रोकता है, ठीक है ना, पित्त से उसका लेना नहीं है। तो जितने भी बसंत कल्प हैं, मधुमालिनी बसंत है, <clears throat> लघुमालिनी बसंत है, मधुमालिनी बसंत है या स्वर्ण बसंत मालती है, वह कफ प्रकोप में अच्छा कार्य करते हैं, ऐसा समझ के चलना चाहिए, ठीक है।
हाँ सर।
अब एक बात और समझ लेनी है कि बल देना और उत्तेजना देना, बल्य और उत्तेजना में आपको अंतर समझ में आना चाहिए, ठीक है ना।
हाँ हाँ जी।
जैसे कुचला जो है वो तो क्या है, उत्तेजना, वो वातवह नाड़ियों को उद्दीप्त करता है।
उत्तेजना, देखते करते। हम्म।
तो जब आप उत्तेजना देते हो तो वो स्टेरॉइड की तरह कार्य करता है, यानी कि वो क्षणिक आपको उत्तेजना दे देगा, जैसे ही उसका प्रभाव खत्म होगा नाड़ियां अपने स्थान पर पुनः उसी स्थान पर आ जाएंगी। बल्य क्या करता है कि वो रस रक्ता धातुओं को पुष्ट करता है, तो जो नाड़ियों में शक्ति आती है वह पूर्ववत बनी रहती, वो अक्षुण बनी रहती है। ये बात समझ में आती है। तो स्वर्ण बसंत मालती क्या कर रहा है, वह रस रक्त धातु आदियों को पुष्ट कर रहा है, ठीक है,
जी।
ठीक है। अब सवाल ये है कि सर्वरोगे बसंते ऐसा कहा गया है, है ना। तो इस न्याय से मधुमालिनी बसंत का भी प्रयोग किया जाना चाहिए था कि भाई आपको ताकत देनी है और ज्वर पुनः उत्पन्न नहीं होना चाहिए। परंतु मधुमालिनी बसंत का प्रयोग मेरे हिसाब से, क्योंकि मधुमालिनी बसंत में अंडे की जर्दी की भावना दी जाती है, तो शोष के कारण यदि धातु क्षय उत्पन्न हुआ हो तो मधुमालिनी बसंत, ज्वर के कारण यदि शोष उत्पन्न हुआ हो तो स्वर्णमालिनी बसंत, और यदि रक्त धातु के क्षय के कारण उत्पन्न ज्वर हुआ हो तो लघुमालिनी बसंत का प्रयोग करना चाहिए। क्या ये बात समझा पा रहा हूं मैं आपको?
वाह सर।
रक्त के कारण तो लघु मालिनी।
ठीक है सर।
शोष के कारण तो मधुमालिनी और ज्वर के कारण तो स्वर्ण बसंत मालिनी।
अच्छा। ओके।
स्वर्ण वसंत।
शोष में, हाँ, इसमें मांस धातु आ गई ना।
डॉक्टर साहब देखो उसमें बदल जा रहा है ना भाई।
हम्म।
सिंपल सी बात है कि बसंत कल्प तो तीनों ही बल्ले हैं, तीनों ही बल देने वाले हैं, परंतु आपको विकल्प संप्राप्ति के अनुसार ये देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप मधुमालिनी बसंत दोगे तो पुनः उसमें जो ज्वर ज्वरघ्न प्रॉपर्टी है, जो अपुनर्भवता ज्वर की है या ज्वर को ज्वर के उपद्रव को नष्ट करने की क्षमता नहीं है, वो क्या कर सकता है, वो अनुलोम या प्रतिलोम धातु क्षय जो कि किसी संक्रमण के फलस्वरूप उत्पन्न हुआ, जिसके कारण धातु क्षय हुआ, उसको नष्ट करने की क्षमता मधुमालिनी बसंत में है।
कि नहीं? समझ रहे हैं आप मेरी बात को?
जी जी।
ठीक है ना? लेकिन अब हमने क्या कह दिया भाई, हमने स्पेसिफिकली जब संप्राप्ति लिखी तो हमने कहा भाई ये तो ज्वर उपद्रवोत्पन्न व्याधि है,
हाँ जी।
ठीक है ना? अब एक और बात याद रखनी है आपने कि हमने मुस्तादी राजयापन बस्ती दी। हालाँकि पंचकर्म विवेचन में जब मैं अगले लेक्चर में दोनों अध्यायों के करूँगा, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं। पहला पॉइंट क्या है भाई? सर्वदा सर्वभावानाम सामान्यम वृद्धि कारणम। तो जो मुस्तादी राजयापन बस्ती थी उसमें बकरी के अधः शाखा के मांस रस का प्रयोग किया गया, ठीक है?
हाँ जी।
अधः शाखा, अधः शाखा, ये समझ रहे हैं आप इस बात को? भाई हम क्या कह रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं?
सामान्य विशेष सिद्धांत समझा रहे हैं सर। जी जी।
और हम क्या कह रहे हैं कि भाई हमने रोगी को देखा तो उसका जो अधः शाखा थी वो कार्य नहीं कर रही, ठीक है?
जी सर, हाँ जी।
और अधः शाखा को ही बल देना है,
जी, हाँ जी।
तो नीचे का जो भाग है बकरी के की, की जो अधः शाखाएं हैं उसके मांस रस को लिया गया, अधः शाखा के मांस रस को लिया गया कि वह उस अधः शाखा के मांस रस को, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो स्तन का मांस अलग है, हस्त का मांस अलग है, वक्ष का मांस अलग है और अधः शाखा का मांस अलग है। तो हमारा मांस रस जो है वह उसी पर कार्य कर पाए, इस प्रकार के विवेचन के लिए सर्वदा सर्वभावानाम सामान्यम वृद्धि कारणम के आधार पर अधा शाखा के मांस रस को अधा शाखा को पुष्ट करने के लिए लिया गया। इतनी बात समझ गए आप?
हाँ जी।
जी सर।
ठीक है। इसके बाद और थोड़ा समझ लेना कि गुलियन बारे सिंड्रोम जो है, अब वही वाली बात आ जाती है कि भाई ayurveda के अनुसार गुलियन बारे सिंड्रोम कहां से लेते हो महाशय आप? तो हम इसको ऐसे ले लेते हैं। सबसे पहले कफ आवृत वात और कफ आवृत वात के साथ कफ आवृत व्यान लिया आपने,
जी सर।
कफावृत व्यान। अब जो कफ आवृत व्यान है तो चरक चिकित्सा 28 को मैंने आपको अच्छी तरह से समझा रखा है, पता नहीं आपको याद है कि नहीं। गुरुता सर्वगात्राणाम सर्वसंध्य अस्थिरुजा, गुरुता सर्वगात्राणाम सर्वसंध्य अस्थिरुजा व्याने कफावृते लिंगः गतिः संगः तथा अधिकः। इतनी बात समझ में आ रही है आपको?
हाँ जी।
यानी कि गति संग, चलने फिरने में कैसी हो गई, मर्यादा आ गई, ये लक्षण दिखा रहा है। सभी अवयवों में गौरवता उत्पन्न हो गई, सभी संधि और अस्थियों में वेदना उत्पन्न हो गई। आधुनिक विज्ञान के अनुसार जो मॉडर्न कह रहा है कि भाई इसमें जो गुलियन बारे सिंड्रोम है उसमें क्या होता है, tingling numbness proximal ends and bilateral facial weakness का निर्माण होता है। दो चीजों को ध्यान में रखना, when we are treating Guillain-Barré syndrome, tingling numbness proximal ends, जो आपके पोर हैं, जो किनारे हैं, उन पर कैसा होने लगेगा, आपको सुप्तता आ जाएगी और बायलैटरल फेशियल वीकनेस आ जाती है। ठीक है,
हाँ जी।
जी सर।
गति,
सर
हाँ कोई पूछ रहा है कुछ?
अ, नहीं सर, हमने यहाँ निरूपस्तंभ भी देखा है ना, तो यहाँ कफ से मतलब
<laughs> हाँ।
यानी कफ आवृत व्यान ऐसा।
कफ आवृत व्यान है ना, अभी अब मैं धीरे चल रहा हूँ ना, चल रहा हूँ।
हाँ
अब वो तो जब निराम वात आ जाएगा तब की बात करेंगे ना, कि नहीं? शुरू कैसे हुआ उसको समझ लेने की आवश्यकता है कि नहीं,
हाँ हाँ
कि नहीं?
हाँ हाँ सही।
हाँ, ठीक। गति आक्षेपणो उत्क्षेप निमेष आदि कहा। तो अब भाई सिंपल सी बात है कि ये जो गति में रुकावट आई, ये कैसे आई होगी? संग। और
संग के कारण तो
ये संग क्यों उत्पन्न, संग कौन कर रहा है?
कफ।
कफ।
ठीक है ना, कफावृत व्यान की स्थिति बन रही है कि नहीं बन रही?
जी हाँ जी।
ठीक है ना। तो जब कफ का आवरण हो जाता है तब कर्म हानि होने लग जाती है, चेहरे की मांसपेशियाँ धीमी हो गई। अब इस आवरण की चिकित्सा में यदि हम चरक इस कफावृत व्यान की अवस्था है तब लिखा हुआ है यापना बस्तया प्रायो मदरासा अनुवासना रसायनानाम सर्वेषाम उपयोगा प्रशस्यते। यानी कि हमको यापन बस्ती का प्रयोग करना है, जो कि हमने राजयापन बस्ती का प्रयोग किया। ये बात समझ में आ रही है आपको?
हाँ जी।
अब एक और लिख लेना, विगुणवात चिकित्सा कैसे करते हैं। <clears throat> उदानम योजवे योजयेत, उदानम योजयेत ऊर्ध्वपानम च अनुलोमयेत, समानेन समानम शमयेत त्रिधाम व्यानम तु योजयेत, प्राणो रक्षता चतुर्भ्यो अपि। ये लिख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है।
आप थोड़ा स्लो बोले फिर।
उदानम योजयेत ऊर्ध्वम, उदानम योजयेत ऊर्ध्वम, अपानम च अनुलोमयेत। पानी है मेरे पास। उपा उदानम योजयेत ऊर्ध्वम अपानम च अनुलोमयेत, समानेन शमयेत चैव त्रिधा व्यानम च योजयेत।
सिस्ट मानिन।
समानेन शमयेत चैव त्रिधा व्यानम तु योजयेत, प्राणो रक्ष चतुर्भ्यो अपि। यानी कि उदान वायु को ऊर्ध्व गति देनी चाहिए, अपान वायु का अनुलोमन करना चाहिए, समान वायु का क्षमन करना चाहिए, ठीक है ना,
जी सर।
ठीक है ना। और व्यान वायु, व्यान वायु, व्यान वायु को, को रास्ता देना चाहिए। अभी समझाऊँगा, रास्ता दे, रास्ता देना चाहिए। और जो प्राण वायु की चिकित्सा है ना, वो क्या है पता है क्या है?
रक्षा करनी।
चारों वायुओं से रक्षा कर दो बस इसकी। <laughs>
हाँ हाँ।
जी।
इस बात को समझ लेना,
वाह।
ठीक है ना। मान लो कि मतलब उदान, प्राण, व्यान, अपान यदि ठीक है तो ही प्राण संभले हुए हैं, इस बात को याद रखना।
जी सर।
सही है।
समझ में आ रही है बात आपको?
हम्म।
हाँ जी।
<clears throat>
आपने बनाया ये श्लोक?
नहीं नहीं डॉक्टर साहब। <laughs>
<laughs>
हमने यही सोचा आपने।
ऐसा घोर पाप, मतलब ये कहना भी घोर पाप होगा, आपके मुंह से निकल गया इसलिए माफी मांग लीजिए अभी भगवान से। <laughs> मैं तो माफी मांग ही लूंगा, ठीक है ना। हम, मेरा जो भी कुछ है डॉक्टर साहब, मतलब मेरा स्वयं का कुछ भी नहीं है, जो भी है वो कैसा है वो, क्योंकि हम नाम दे देते हैं, जैसे गुणेकर शास्त्री हैं, नेवूरकर हैं, या सुदीप चिट, जो भी काम कर रहा है, चिटनिस है, जो काम करता है हम उसको काम बस इतना कर लेते हैं कि जो कर रहा है उसको पढ़ लेते हैं, ठीक है।
हाँ जी।
हाँ, जैसे शिवानी सर लेकर
सर, सर आप बुक लिखो ना।
समझ, समझ है ना आपकी, उसको इस लेवल तक समझते हैं।
बिल्कुल।
सर आप भी एक बुक लिख दो अपनी।
<laughs>
सर ने कितनी सारी लिखी हुई हैं, बस आधी आधी छोड़ी हुई है लिख के, है ना।
देखिए क्या होता है कि आ, पहले कोई जब आदमी लिखता था ना, तो जो कोई मैं पुराने लेख, अगर आप पुराने लेख पढ़ोगे ना इन ये सारे
सर
हम्म।
के, तो आपको मालूम पड़ेगा कि जो आदमी लिखता था वो उसके, उसके पीछे वर्षों का अनुभव होता था, तब वो लिखता था। अब हम लिखते हैं इसलिए कि भाई हमें पीएचडी के बराबर हो जाएगा, नौकरी मिल जाएगी, किताब के दस पॉइंट होते हैं, फलाना होता है, डिकना होता है, तो वो भाव नहीं है लेख में।
जी। हम्म।
अब इतने रिसर्च आर्टिकल छपते हैं, वो इधर उधर से मार मूर के लिख देते हैं लोग, किसी का स्वयं का कोई योजना नहीं है, ना ही कोई वो है, ठीक है ना भाई। देने होते हैं, एमडी में होते हैं, तीन लिखने होते हैं तो लिखते हैं, पैसे देके लोग लिखवा लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, ठीक है ना। तो लिखने का मतलब ये है कि उसके पीछे आपकी जो मेहनत हो, जो आपका स्व अनुभव हो, वो लिख दिया जाए, ठीक है। खैर एनीवे, थोड़ा सा लेट हो रहे हैं हम, थोड़ा सा आगे चलते हैं। गुलियन बारे के बारे में बता दूं आपको। Guillain Barre syndrome is also known as acute demyelinating polyneuropathy, ठीक है। एक्यूट डीमाइलिनेटिंग पॉलीन्यूरोपैथी, तो जो डीमाइलिनेशन है that belongs to मज्जा।
जी सर।
अच्छा था तो।
क्लियर है ये बात?
हाँ, और वो तो कहते हैं ये ठीक ही नहीं हो सकता कभी।
हाँ, वो कहते हैं क्या उससे कोई मतलब नहीं है ना, हम क्या कर सकते हैं वो देखना है।
हम्म।
It is a chief disorder of lower motor neuron affecting the interior and the posterior horn of the spinal tract. अगर आप ना टीएस सेक्शन काटेंगे इसका स्पाइन का तो ना वो हॉर्न आते हैं, है ना, एंटीरियर हॉर्न और posterior horn spinal tract में, ठीक है ना।
स्पाइन हम्म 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 posterior horn
फिर हम उसको काट देते हैं क्योंकि वो एनाटॉमी में पढ़ाता हूँ तो इसलिए, और मैं सर्जरी का बंदा हूँ तो इसलिए मैंने, मुझे वो याद रहता है। आप भी एक बार देखना प्लीज उसको। और यूजुअली क्या होता है, जो हर्पिस वायरस होता है ना,
हाँ जी।
के द्वारा ये हॉर्न जो है वो बहुत तेजी से इफेक्ट होते हैं। और जो एचआईवी के पेशेंट्स होते हैं उनको भी ये सिंड्रोम जो है वो बहुत तेजी से डेवलप होता है, ये याद रखना, ठीक है।
जी।
तो जो सिम्टम्स आते हैं वो क्या आते हैं कि पैराला, जो मोटर सिम्टम्स आएंगे, हम तीन भागों में बांट देते हैं जो सिम्टम्स आते हैं, एक तो मोटर सिम्टम्स, एक सेंसरी सिम्टम्स और एक क्रेनियल नर्व सिम्टम्स, ठीक है। तो जो मोटर सिम्टम्स होते हैं वो onset of paralysis of limbs and hands and loss of superficial and deep reflexes, ठीक है। जो सेंसरी आते हैं वो कैसे आते हैं, पेन एंड नर्व टेंडरनेस। और जो क्रेनियल नर्व आता है तो जो फेशियल नर्व होती है वो सेवंथ होती है ना, सेवंथ होती है ना फेशियल नर्व,
जी हाँ जी।
हाँ जी।
olfactory, olfactory optic oculomotor, trigeminal trochlea, ठीक है ना, छह एब्डुसेंस, सातवीं फेशियल कि नहीं, आठवीं ऑडिटरी।
ओक्टावागा।
अरे हाँ तो बोल दिया करो यार, मैं इतना बोल दिया।
जी हाँ
हाँ हाँ हाँ।
जी सर, जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल।
जी सर, हाँ जी।
तो पेरिफेरल फेशियल पैरालिसिस जो है वो आ गया। तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है क्योंकि मैंने आपको जो अपुनर्भव ज्वर चिकित्सा, तो आप ये कहोगे कि सर ज्वर तो चला ही गया था, अब आप ज्वर की अपुनर्ज्वर ज्वर क्यों कह रहे हो, कह सकते हो ना आप।
हाँ जी सर।
लेकिन भाई मैं क्या कह रहा हूं कि ये व्याधि जो है वो बार बार आ जाती है। ये बार बार कैसे आएगी कि जैसे ही फीवर आया वैसे ही ये व्याधि दोबारा आ जाएगी। तो मुझे इस व्याधि को नहीं आना, तो इस व्याधि का अपुनर्भव चाहता हूं तो ज्वर को नहीं आना रोकना पड़ेगा कि नहीं रोकना पड़ेगा, क्योंकि ये परतंत्र व्याधि है।
हाँ जी सर।
जी सर।
क्यों क्योंकि वो
बिल्कुल सर।
हम्म।
दोष वहां पे वही हाँ।
हाँ, वो दोष वहीं से रिप्लेस करेगा, हर्पीज आएगा आपको और वो फीवर लाएगा और आपको और
हम्म। हम्म। फिर दोबारा से फिर अटैक कर दे।
समझ रहे हो अब बात को?
जी।
सर एमएस के केसेस को भी ऐसे ही विजुअलाइज करना।
अभी अभी करें डॉक्टर तो अभी ऐसे क्योंकि वो हर चीज बड़ी ह्यूज होती है, एक चीज में संप्राप्ति जहाँ बदलेगी वहाँ सारा डायरेक्शन बदल जाएगा, ठीक है ना। तो अगर मल्टीपल स्क्लेरोसिस को ऐसे ही ट्रीट कर सकते हैं वो अलग था, वो, वो टोटली डिमाइलिनेटिंग है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे।
ठीक ठीक है सर।
हाउ स्क्लेरोसिस अकर्स वो एक अलग थ्योरी है।
ओके सर।
तो शतावरी घृत का उपयोग इसलिए किया गया क्योंकि ये घृत जो है, अगर आप इसकी फलश्रुति देखेंगे तो अपुनर्भव और रसायन के रूप में है, और यह वैगुण्य को दूर करने वाला घृत है। वैगुण्य उत्पन्न ना हो इसलिए अभ्यंग और घृत को जारी रखा गया। सत्तर परसेंट के बाद मैंने क्या कहा कि भाई अब आपने इसको चालू रखना है, क्योंकि जैसे ही विगुणता उत्पन्न हुई आपका काम खराब हो जाने वाला है। ये बात समझ रहे हैं आप? तो अब
मतलब वो खास स्थान नहीं बनना चाहिए, मतलब उसके लिए कह रहे हो।
हाँ, उसमें एक बात और है, क्योंकि अब ये जिस दिन नवदीप ने सवाल किया था ना कि भाई ये आपने इसको ठीक कर दिया या आपने इसको कंट्रोल किया,
हम्म। हम्म।
तो अगर व्याधि ना उत्पन्न हुई तो वो क्या है?
हमारे साथ ठीक हो
ठीक कर दी।
तो ठीक होगी, ठीक होगी।
गया फिर वो।
ठीक है ना वो भाई मुझे इतना मालूम है, सिंपल सी बात है, मुझे इतना, आप इसको ऐसे नहीं समझते ना।
हाँ।
मैं आपसे ये कहूँ कि आप सांस लेते रहोगे तो आप जिंदा हो, तो आप क्या कहोगे कि भाई आप कंट्रोल हो कि आप क्योर हो?
कंट्रोल।
यानी कि हर चीज वो हर चीज क्योर्ड है जो कि कंट्रोल्ड है। ये बात समझ आपको?
ट्रोल्ड है। हम्म हम्म हम्म।
अरे वाह, ठीक है सर, ठीक है।
<laughs> तो इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि भाई अभ्यंग रोज करना जिससे वात व्याधि उत्पन्न ना हो, ठीक है, ये लिखा गया है हमारे शास्त्र में ना।
जी हाँ जी।
हाँ जी सर।
जी सर।
तो आप उसको कंट्रोल कर रहे हो और आप कहोगे नहीं मुझे तो व्याधि है ही नहीं, पर भाई आप कंट्रोल तो कर ही रहे हो कि भाई व्याधि उत्पन्न ना हो।
जी सर।
हम्म जी जी।
इस बात को समझना जरूरी है कि जब आप यू कैन, जब आप इस बात को श्योर कर देते हैं कि शतावरी घृत या मात्र अभ्यंग से व्याधि पुनः उत्पन्न नहीं होने वाली, तो take it as a sure cure,
sir ये कॉन्सेप्ट मेरे माइंड में भी आया था कुछ दिन पहले, विचार आ रहे थे मेरे मन में।
है ना।
जी जी।
हाँ, तो अब क्या होता है, वो कंट्रोल्ड हम उसको तब कहते हैं कि भाई आपने उसको 20 पे रखा, 40 पे रखा, किसी भी व्याधि को आप लेके आए, लेकिन आपको साइमल्टेनियसली कॉम्प्लिकेशन उत्पन्न हो रहे हैं, ठीक है ना, तो आप इसको क्योर नहीं कह सकते, ना ही आप इसको कंट्रोल कह सकते।
ठीक है।
हाँ जी।
जी सर।
सर।
हाँ जी सर।
अब जो अगर आप यापन बस्ती देखेंगे, राजयापन बस्ती, तो जो चरक सिद्धि स्थान है उस अध्याय बारह में बारह यापन बस्तियाँ दी गई हैं, ठीक है। पर राजयापन बस्ती जो है वो एक निरूह बस्ती है। अब आप कहोगे सर निरूह बस्ती जो होती है वो तो दोष का शोधन करने वाली होती है कि नहीं?
हाँ जी सर।
लेकिन यह बस्ती जो होती है वो केवल दोष का शोधन ना करके इसकी फलश्रुति शुक्र मांस बल जनन भी है, ठीक है।
जी सर।
तो सर्वकाल देया, सभी काल में दी जा सकती है। सर्वेषु ऋतुषु योगिकः, ऋतुओं का बंधन भी नहीं है। स्वस्थानानाम आतुराणाम च वृद्धानाम अविरुद्धो विरोधिनी, बच्चे से लेकर बारह साल के बच्चे से लेकर सत्तर साल तक के बच्चे को निरुबस्ती का प्रयोग उन्होंने कहा कि भाई नहीं देना, परंतु राजयापन बस्ती का प्रयोग दे करना है। ये बात समझ में आ गई आपको?
हाँ जी, वो है अभी तेरह साल का था ना।
हाँ, ठीक है ना। तो हर के पीछे जो योजना बनाई गई है वो कैसे बताई गई है कि भाई इस तरीके से हम उन चीजों को यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। अब सभी बस्तियाँ जो हैं वो दुग्ध में सिद्ध की गई, सभी यापन बस्ती वृक्ष है, परंतु विशिष्ट व्याधियाँ हैं। जैसे कि इस बात को आप समझ लेना कि अगर ज्वर से, ज्वर के बाद दौर्बल्य उत्पन्न होता है तो राजयापन बस्ती, सर्वांग वातरक्त हो तो हपुषादि बस्ती, वृक्षतम स्थिरादि यापन बस्ती, ठीक है ना। तो इस प्रकार से बस्तियों को भी हमको किस तरह से इन चीजों को देखना पड़ता है कि भाई हम किस प्रकार से कोई भी चीज जो है वो उठा रहे हैं, ठीक है। अरे मर गए, आ दस बज के दस मिनट हो गए।
जी सर।
इसको अभी यहीं रखते हैं और फिर इन दोनों व्याधियों का या जो पहली जो इसमें जिसका पंचकर्म विवेचन रह गया था उसको लेते हुए और उसको साथ में लेकर नेक्स्ट लेक्चर में चर्चा करेंगे, ठीक है। ये आज समझाने का
जी सर।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Thank you sir.
okay ji, आज लंबा चल गया पहली बार।
हाँ जी,
हाँ सर।
बहुत जोर लग गया आपका समझाने <laughs> हम लोगों को।
हाँ, बहुत।
अक्सर मैंने ये देखा है कि जिस दिन मेरी मैं, मैं थोड़ा सा एग्जॉस्ट होता हूँ ना, उस दिन थोड़ा सा जोर ज्यादा ही लग जाता है।
हाँ।
<laughs>
<laughs>
ईश्वर कहता है कि देख बेटा आज तू क्या करता है। <laughs>
Thank you.
परीक्षा है।
Thank you sir.
Okay ji, take care, God bless.
Thank you sir.
Take care sir, good night sir.